Varun Gandhi अक्सर चर्चा में रहते हैं और इसकी वजह उनके वो बयान है जिसके जरिए वो अपनी ही पार्टी को घेरते हैं। आज एक बार फिर स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर उन्होंने Modi Sarkar को आड़े हाथों लिया है। साथ ही सवालों के तीर छोड़कर सरकार की कार्यशैली को कटघरे में खड़ा किया है। Varun Gandhi के इन सवालों से सियासत तेज होना तय है, यहाँ विपक्ष के हमले भी बढ़ेंगे। देखते हैं ये रिपोर्ट। Modi Sarkar अपनी नीतियों और नियत की वजह से अक्सर विपक्ष के निशाने पर रहती है, लेकिन बीजेपी सांसद भी उसके काम में कमियां निकालकर सरकार को कटघरे में खड़ा करते हैं। Varun Gandhi ने Modi Sarkar पर निशाना साधा है। इस बार मुद्दा महंगाई या फिर किसानों का नहीं, बल्कि स्वास्थ्य सुविधाओं का है। बीजेपी सांसद ने स्वास्थ्य मंत्रालय की सहायता योजना को लेकर सरकार पर हमला बोला है। Varun Gandhi ने कहा कि दुर्लभ बीमारियों से पीड़ित मरीजों के लिए 50 लाख रुपए की सहायता का आश्वासन दिया गया था, लेकिन स्वास्थ्य मंत्रालय की इस योजना से अब तक किसी भी मरीज को लाभ नहीं मिला है। उन्होंने ट्वीट कर कर लिखा है कि पिछले साल सरकार ने दुर्लभ बीमारी के प्रत्येक रोगी को 50 लाख रुपए की वित्तीय सहायता का आश्वासन दिया था। अभी तक एक भी मरीज को इस योजना का फायदा नहीं मिला है। इलाज के इंतजार में 10 बच्चों की जान जा चुकी है। मैं स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया से अनुरोध करता हूं कि वो इस दिशा में तुरंत काम करें। इतना ही नहीं, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मांडविया को लिखे पत्र में बीजेपी सांसद Varun Gandhi ने यह भी कहा कि दुर्लभ बीमारियों से पीड़ित रोगियों के जीवन को बचाने के लिए 30 मार्च 2021 को स्वास्थ्य और परिवार कल्याण की ओर से दुर्लभ बीमारियों के लिए राष्ट्रीय नीति 2021 शुरू की गई थी। मई 2022 में इसमें किए गए एक संशोधन के अनुसार दुर्लभ बीमारी के मरीजों के इलाज के लिए 50 लाख रुपए की वित्तीय सहायता का आश्वासन दिया गया था, लेकिन घोषणा के कई महीनों के बाद भी एक भी मरीज इस योजना का लाभ नहीं ले सका। लोगों के साथ हो रहे इस अन्याय का जवाब कौन देगा? ये सवाल दाग कर Varun Gandhi ने अपनी ही सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है, जिसका फायदा विपक्ष जरूर उठाएगा। यानी स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर Modi Sarkar की चौतरफा घेराबंदी होनी तय है। DB Live की रिपोर्ट।